हाय फ्रेंड्स, आज के वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो chiller साइकिल की नहीं देखी है तो वो देख लें, क्योंकि आपको ये वीडियो आसानी से समझ आ सके। आज के वीडियो में आपको मैं रेफ्रिजरेंट आर ट्वेंटी टू का प्रेशर और टेम्परेचर इनको डिफ़ाइन करूंगा कि किस तरीके से होते हैं। आए आज की वीडियो शुरू करते हैं। कंप्रेसर का काम गैस को कंप्रेस करना और condenser के अंदर देना है। जब कंप्रेसर गैस को कंप्रेस करके condenser के अंदर एंटर कर रहा होता है तो इस लाइन को डिस्चार्ज की लाइन कहते हैं। डिस्चार्ज का प्रेशर 280 से 300 पीएसआई तक होता है और इसका टेम्परेचर 52 सेंटीग्रेड से 55 सेंटीग्रेड तक होता है। जब ये एंटर हो जाता है तो अंदर जाके इसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों आहिस्ता आहिस्ता स्लो होते हैं। जिस तरीके से आप देख रहे हैं, ये एंटर होने के बाद 250 सेंटीग्रेड पीएसआई पे पहुंचता है तो इसका टेम्परेचर 47 सेंटीग्रेड तक हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता कम होते होते 200 पीएसआई तक जब ये पहुंचता है तो इसका टेम्परेचर 38 सेंटीग्रेड तक हो जाता है। जब गैस condenser से आउट हो रही होती है तो 180 पीएसआई के टेम्परेचर पे पहुंचती है और इसका टेम्परेचर 35 सेंटीग्रेड तक हो जाता है। ड्रायर से फिर ये एक्सपेंशन वॉल्व तक जब पहुंचती है तो 170 टू 160 पीएसआई तक इसका प्रेशर होता है और इसका टेम्परेचर 33 सेंटीग्रेड टू 31 सेंटीग्रेड तक हो जाता है। एक्सपेंशन वॉल्व के थ्रू जब लिक्विड एवापोरेटर में पहुंचती है तो इसका प्रेशर 130 पीएसआई हो जाता है और इसका टेम्परेचर 23 सेंटीग्रेड हो जाता है। इसी तरीके से ये आहिस्ता आहिस्ता और डाउन होता है, जो 100 पीएसआई तक पहुंचता है तो उसका टेम्परेचर 15 सेंटीग्रेड हो जाता है। इसी तरीके से जब ये 17 पीएसआई पे पहुंचता है तो इसका टेम्परेचर 5 सेंटीग्रेड हो जाता है और ये डाउन होते होते 60 PSI पर जब पहुंचती है तो इसका टेम्परेचर 1 सेंटीग्रेड हो जाता है। इसी तरीके से ये वापसी सेक्शन लाइन के थ्रू जाके कंप्रेसर में गिरती है। अब हम चलते हैं कूलिंग टावर की तरफ। कूलिंग टावर का रिटर्न टेम्परेचर 37 सेंटीग्रेड होता है, जो शावरिंग नोज़ल में जाके गिरता है पानी, वो फिंजों से टकराता है और फिंजों से टकराने के बाद टब में आके गिरता है। फिंजें फ्रेश एयर लेती हैं जो कूलिंग टावर के फ़ैन के थ्रू इसकी हीट को बाहर एग्जॉस्ट कर देती हैं। इस तरीके से इसका पानी ठंडा होता है जो इसके टब में आके गिरता है और फिर इसका टेम्परेचर 32 सेंटीग्रेड तक हो जाता है और ये फिर condenser pump को देता है और फिर condenser pump फिर दोबारा condenser के अंदर सर्कल के लिए इसको सप्लाई दे देता है और इसी तरीके से ये सर्कल बार-बार चलता रहता है। अब बात करते हैं एवापोरेटर की। एवापोरेटर का 6 सेंटीग्रेड टेम्परेचर चिल वाटर का होता है, जो लाइन के थ्रू एच यू तक पहुंचने तक 7 सेंटीग्रेड हो जाता है। जब वो कॉइल के अंदर सर्कल करता है और फिर रिटर्न होता है तो वहाँ से 11 सेंटीग्रेड का हो जाता है। इसी तरीके से ये रिटर्न होता हुआ chilled water के पंप को मिलता है और chilled water pump फिर दोबारा अपना सर्कल बनाता हुआ एवापोरेटर के अंदर देता है और एवापोरेटर फिर उसका टेम्परेचर डाउन करता है और फिर उसको वहाँ से सप्लाई करता है। A H U fresh air लेके प्री फिल्टर, बैक फिल्टर से गुजार के कूलिंग कॉइल से गुजारता है। यहाँ पर इसका सप्लाई का टेम्परेचर 12 सेंटीग्रेड तक हो जाता है। blower के थ्रू डक्ट के ज़रिए ये बिल्डिंग के अंदर जब पहुंचती है तो इसका ग्रिल टेम्परेचर 15 सेंटीग्रेड तक हो जाता है। बिल्डिंग के अंदर यहाँ पे 18 सेंटीग्रेड तक आ जाता है। जब वो यहाँ इसकी हीट ले लेता है तो रिटर्न डक्ट के ज़रिए वापसी एच यू के अंदर ये रिटर्न कंपाउंड में आके गिरती है। यहाँ इसका 20 सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर हो जाता है और इसी तरीके से फिर यही साइकिल बार-बार चलता रहता है। इस तरीके से ये कंप्लीट साइकिल आर ट्वेंटी टू रेफ्रिजरेंट का चलता रहता है।